एलो इंड वेलक़मौ अल आफ यू आउ म दोक्टर वरुन वासेल और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे क्टानलोजजिंग spondylitis के बारे में एंक्टानलोजजिंग का मुदलब होता है fusion होना, stiff होना और spondylitis का मुदलब होता है कि inflammation of vertebra ऐसे स्पाइन का हो जब इंफ्लामेटरी रिस्पॉंस मिलता है और वो फ्यूज होने लगती है उसको हम बोलते हैं एंकलोजिंग स्पॉंडलाइटर्स और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे ऐसी 4 best exercises की जो एंकलोजिंग स्पॉंडलाइटर्स के पेशन को रोज करनी चाहिए ताकि वो अपनी स्पाइन की स्टिफनेस से और उसकी पेन से बच सके तो इस वीडियो को लास तक जुरूर देखिए तो चलिए सबसे पहले देख साथ है यहाँ पी अछिए तो सुलुमेशन होता है तो उसकी एंफलामेशन चुरू вд Charłość होता है कि साइनब्रेन की इंफलामेशन होना था inflammation के बाद वहाँ पे fibrosis हो जाता है, fibrosis हीलिंगा पाट है, जो stiff होने लगता है, hard होने लगता है अब fibrosis के बाद, वहाँ पे calcification और ossificial होने लगती है, अब यहाँ पे enthysis होता है, enthisis होता है जैसे कहीans ligaments हैं, tendons हैं जो bone के साथ जहाँ के periosteum के साथ attach होते हैं उन places को हम anthesis बोलते हैं जहां पर ligaments होते हैं अब इसी ossification और calcification और fibrosis के process की विज़ा से यहां पर anthisopathy होती है anthisopathy का मतलब होता है new bone formation जहां पर ligament है अब ligament जो है वो structure है वो bone की shape लेने लगते है इतना hard और stiff होने लगते है उसको हम anthisopathy बोलते हैं जब ligament हमारा hard होने लगता है stiff होने लगता है तो यह anthisopathy इस process को बोलते हैं और उसके बहुत होती हो स्टोफाइट्स बन जाते हैं इसको हम syndesmophytes बोलते हैं तो यही प्रोसेस होता है कि जब ligament वो hard shape लेने लगता है तो एक bamboo spine बन जाती है यही ankylosing spontylitis में होता है इसके x-ray में भी मैं आपको दिखाऊंगा कैसे दिखता है यह bamboo spine बन जाती है बिल्कुल क्योंकि hard surfaces है जो ligaments थे जो flexible थे वह चीज बोन बनने लगती है hard होने लगती है तो यह bamboo spine बन जाती है जिसमें बिल्कुल stiff हो जाती है और fuse होने लगती है तो यही स्टार्ट होता है इसको severe pain होती है ऐसे patient को sacrilec joint में और low back pain में क्योंकि low back में बहुत जादा severe pain होती है और ऐसे patient की age commonly 15 to 40 years होती है और इसमें सबसे important चीज होती है HLA B27 यह test हम ज़रूर करवाते हैं जब भी हमें ankylosing spondylitis का doubt होता है तो HLA B27 ऐसे patient का हमेशा positive आता है और यह heredity होता है कहीं लोगों को 80% chance यह है कि heredity अगर किसी को family में है तो उसको HLA B27 उसका positive आता है और ankylosing spondylitis होता है और यह more common होता है males में female से ज्यादा यह males को affect करता है और इसमें और भी चीज़ें होते हैं जैसे extra spinal भी होता है जैसे हमें iritis, eyes का problem भी हो सकता है ऐसे patient को ulcerative colitis भी होता है और pericarditis भी हो सकता है तो ऐसे patients को other than spine के पेन के फीचर्स भी होते हैं जैसे और भी चीज़ें होती है तो ऐसे पेशन में यह चीज़ें जरूर चेक करनी चाहिए स्पेशली है एचले बी टॉंटी सेवन पॉस्टिव है के नहीं इसी से हमें पता लगता है तो चलिए अब चलते हैं एक्ससाइज की तरफ एंकलोजिं हैं जो लिगा मैन्स है वह बोन में चेंज हो रहे हैं और स्टिफ हो रहे हैं तो इसलिए इसके जो पेशेंट है उसका टीपिकल पॉस्ट्र इससारा से रहता है तो हमने अब उसकी स्पाइन है उसकी आपको बताते हैं कैसे शुरू करनी है क्योंकि उसको अगर आगे हमने सबसे फास्ट एक्सेसाइज जो सबसे पहली एक्सेसाइज कैसे करनी है उसमें पेशन ने इस तरह से सीधे लेट जाना है वैसे तो ऐसे पेशन को लेटना और उठना बहुत मुश्किल होता है तो टमी टक में आप मेना वीडियो जरूर देख ले उसमें आपको पता पूरी होता है सबसे पहले पेशन ने जब भी लेटना सीधे तो उसने लेक्स फोल्ड करके लेटना है क्योंकि सेक्रियो एक जॉयंट है तो जब भी उसमें इंफ्लामेशन होती है तो लेक्स सीधी करने में वह इंफ्लामेशन बढ़ जाती है तो इस तरह से लेक्स उसी में लगता है पर आपको कोशिश करने हैं कि दो पिलो पेशंट ना ले तो इसमिका करना है इस तरह से अमने जो पिलो है उसको आपने हैड के नीचे रख लेना है और दुनों लेक्स फोल्ड करके सबसे पहले अपनी चिन को थ्रोट के साल लगाना है और उसके बास सिर से अपने हैड से पिलो को प्रेस कर देना है यह मलब साइमल्टेनियस एक्षन होगा चिन का और अपने हैड को प्रेस करने का पर आपने इसको दो स्टेप में करना है पहले चिन को थ्रोट के साल लगाया इस तरह से नीचे की और उसके बाद आपने सिर से पिलो को प्रेस कर द बिल्कुल centrally place कर देना है ताकि अपर बैक के नीचे आए अब इस तरह से इस टॉबल के उपर लेट जाना है इसका purpose यह होगा एक तो लेक्स फोल्ड रखनी है ताकि जो मारा जो एक्स्ट्रा जो कर्व है वो जो आगे को आया हुआ है वो एकदम से balance हो जाए और हम जब पेश कि जो exercise होगी उसे उसके pectoral muscle भी stretch होंगे तो इस तरह से उसको हमने इस तरह से लिटाना है इसको हम कम से कम 10-20 seconds hold करके फिर उसको कम से कम rotation ले सकता है हलका सा नीचे आके और इस तरह से फिर इस तरह से rotation ले सकता है अपने टॉबल से हटने के लिए अब इसी position में हमने रहके ट मन पर पेशन है और दोनों shoulder को bed पर प्रेस करवाना इस तरह से अब देखे इस तरह से लेटा है पेशन अब दोनों shoulder को हमने नीचे की और इस तरह से प्रेस कर वाजना हमने को कि rotation बहुत important role play करती है हमारी spine movements में अब जिदर को हमारा ये pair जा रहा है उदर को हमने अपनी body rotate करवा देनी है इस तरह से अब ये rotation जो है ये pelvis को stable रखती है और पूरी spine तक हमें rotation feel होती है इसी तरह से वाफी चल जाना है अब दोनों हाथ पिछे रखने का benefit यह होता है कि हमारे जो pectoral muscle है वो भी stretch हो रहे है अब इसमें patient कर सकता है किसी की help भी ले सकता है अब दोनों elbows को stable करने के लिए किसी की help भी ले सकते है कि वो पूरा stretch हो और पूरी stability हो उसके बाद वो पूरा इस तरह से rotate हो सके तो इस तरह से हमने यह rotation करनी है अपनी spine की कुछ लोग इस तरह से दोनों legs को fold करके simple यह वाली rotation करते हैं इसमें उनकी सिरफ hip rotate होता है ज्यादा rotation spine तक पहुंचने पाती तो इसलिए pelvis को stable करने के लिए एक leg fold करके उसको उपर रखे तो यह rotation ज्यादा better होती है spinal movements के लिए तो अब चलते हैं अपनी fourth exercise की तरफ यह exercise strength भी देती है और अपने core muscle को stable भी करती है जो कि patient के लिए बहुत ज़रूरी है यह exercise is superman exercise इसमें patient ने इस तरह से दोनों knees पे और दोनों हाथों पे रहना है और opposite arm और leg को इस तरह से raise करना है इसमें एक ध्यान रखना है कि patient ने अपनी neck को ऊपर नहीं करना क्योंकि इसमें हमने नीचे ही देखना है ताकि neck extension में न जाए और इस तरह से हमने opposite arm और leg को 55 second के तक hold करना है उसके बाद बापिस ले जाना है और जो अपनी knees को open करना है वह shoulder width hand width के पाठ रिखना है और इसी तरह से यह वाली leg opposite arm और leg को इस तरह से alternately हमने उठाना है और leg को बहुत जादा उपर नहीं उठाना है एक straight line में यह posture होना चाहिए और इसमें अगर patient tummy को tuck in कर लेगा तो उसकी core strength और अच्छी होगी तो उसको और strength feel होगा यह हमने करना है 55 second hold इसकी 55 repetitions ankylosing spondylitis के patient को रोज करनी चाहिए वैसे तो यह exercises patient को रोज करनी चाहिए यह four exercise बहुत important है उसकी mobility के लिए और strength के लिए भी पर अगर कई बार acute inflammation हो जाती है जैसे season change में पी patient को बहुत problem आती है तो acute inflammation में उसको rest करना चाहिए जैसे inflammatory response और painful response कम होता है तो फिर से यह exercise continue कर स exercise तो उसको रोज करनी चाहिए जिसमें किसी strength की ज़रूर नहीं है सिरफ mobility exercise है तो यह थी मारी four best exercises वैसे तो ankylosing spondylitis बहुत important और बहुत बड़ा topic है इसमें और भी वीडियो बनाऊंगा क्योंकि इसकी अभी exercise पूरी नहीं हुई है और भी बहुत सरी exercise है stages wise इसकी exercise होती है य एंकलोजिंग spondylitis वाले patient को अपनी spine को healthy रखने के लिए रोज करनी चाहिए तो इस वीडियो को ज़्यादा सदा like कीजिए और share कीजिए बाकी आपको अगर specifically अपने लिए कुछ पूछना है या आपने कोई doubts है तो आप इस number पे जाके हमसे phone consultation ले सकते हैं उसका procedure मैंने हर low back pain series में पताया हुआ है आपको जाके इस number पे आप अपने appointment book कर सकते हैं और अपनी कोई भी MRA report भेज के हमसे spine के related shoulder, knee के related आप इसको fees पे करके आप इसको हमसे consult कर सकते हैं तो इस वीडियो को जाए से like कीजिए, share कीजिए और हमारा facebook page सुकून physical therapy भी जरूर लाइक कर लीजिए इस पे भी हमारे अप daily updates आते जाते हैं क्योंकि अगर आपका कोई हमारे चैनल में से पुराना वीडियो मिस हो गया है तो यहाँ पे हम सारी वीडियो अपलोड कर रहे हैं इसको जरूर लाइक कर लीजिए और साथ ही साथ हमारा instagram पे आप हमारा page है उसको follow जरूर कर तो यह दो काम आप जरूर कर लीजिए साथ ही साथ इस चैनल को subscribe जरूर कर लीजिए क्योंकि इसका एक भी वीडियो मिस करने वाला नहीं है have a nice day take care of yourself